सुबह दस बजे से लेकर ग्यारह बजे के बीच में उपस्थित हूँ आप सबके सामने। आज जिनकी कुंडली लेकर के आया हूँ, इनका नाम शैलेश है। ये कुंडली आई है सीतापुर, उत्तर प्रदेश से। इनके पिता ने इनकी कुंडली भेजी है। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। कहीं नहीं जाना है, बिल्कुल बन के रहिएगा। कार्यक्रम के आरंभ में सबसे पहले बताऊँगा मनुस्मृति की बात। भगवान मनु ने अपने आदि ग्रंथ मनुस्मृति में बड़ी अच्छी बात कही है। उन्होंने आ, ये बात कही कि प्रत्येक सनातन धर्म के प्रत्येक व्यक्ति को, सनातन धर्म के प्रत्येक व्यक्ति को या प्रत्येक मनुष्य मात्र को, मनुष्य मात्र को ब्राह्मणों के पास से ज्ञान अर्जित करना चाहिए। ब्राह्मणों के पास से, ब्राह्मण के पास। और वो ब्राह्मण कैसा? जो ज्ञानी हो, जो दैवज्ञ हो, जो वेद जानने वाला हो, जो शास्त्र की बात जानता हो, जो कम से कम कर्मकांड जानता हो और कम से कम नियमबद्ध होकर के जीवन जीता हो। कम से कम मैंने सबसे लिमिटेड, सबसे अंतिम पावदान पे कहा है। और जो जितना ही श्रेष्ठ है उससे तो उसके तो संग ही व्यक्ति को बुद्धिमान बना देते हैं। मैंने कल ही एक स्टेटस में बात लिखी थी कि बुद्धिमान व्यक्ति अगर थोड़े पल के लिए भी किसी श्रेष्ठ जन का आ, संसर्ग कर लेता है तो वो स्वयं भी वैसे ही उतना ही बुद्धिमान और पूजनीय हो जाता है। यहाँ भगवान ने बड़ी अच्छी बात कही है, श्लोक पढ़ देता हूं। एतद्देश प्रसूतस्य सकाशाद अग्रजन्मनः स्वं स्वं चरित्रम शिक्षरेण पृथिव्याम सर्वमानवाः। यहां लिखा है कि ब्रह्मवर्त और ब्रह्मर्षि देश में उत्पन्न मनुष्य विशेषतया ब्राह्मणों के द्वारा, ब्राह्मणों से पृथ्वी के समस्त मनुष्यों को चारित्रिक सदाचार की शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए। किससे? ब्राह्मणों से। क्लियर है? अब विषय पहले कहता हूं। यह कुंडली मेष लग्न की बनी है, पर सूर्य ने यहां डिग्री के आधार पे शुक्र को भी अस्त किया है, 26 डिग्री के हैं, थोड़े ढलान पे हैं। मंगल को भी अस्त किया है, 14 डिग्री पे हैं, तो अवस्थागत तो ठीक है। सूर्य 17 डिग्री 40 कला के, मंगल 14 डिग्री 30 कला के, शुक्र 26 डिग्री 31 कला के और बुध 6 डिग्री 35 कला के। इस आधार पे इनकी कुंडली में बुध भी अस्त होंगे, मंगल भी अस्त होंगे और शुक्र भी अस्त होंगे। पर बात यह है कि अस्त ग्रह ऐसा नहीं है कि परिणाम नहीं करेंगे, अपने कारक क्षेत्रों का वो परिणाम करते रहेंगे। और इनका जन्म कृष्ण पक्ष के सप्तमी तिथि को हुआ है, इस वजह से इस कुंडली में सुख भाव बढ़िया बनेगा, क्योंकि चंद्रमा इस व्यक्ति को अपना रोजगार भी कराते हुए देखे जा रहे हैं। मकर राशि के ऊपर से साढ़े सात ही है और यहाँ पे बुध, मंगल और शुक्र तीनों अस्त हैं। मंगल लग्नेश होकर के अस्त हो गए हैं, विकल हैं।
शुक्र जन्म कुंडली में सप्तमेश और धनेश होकर के अस्त हुए हैं, इस वजह से विवाह विलंब से ना हो, इसका खतरा है। सु-, सूर्य ने बुध को अस्त किया है, जो इस कुंडली के परम पापी ग्रह के रूप में जाने जाते हैं। ये अस्त हैं तो ठीक है, हालाँकि फिर भी बुध परिणाम देते रहेंगे, बुद्धिमान बनाते रहेंगे। लग्न में तो इतने सारे ग्रह बैठे, चतुर्ग्रही पंचग्रही योग बना, हालाँकि केतु वहाँ पे व्यक्ति को, आ, थोड़े कंफ्यूजन में रहने वाले बनाएँगे। और सूर्य और बुध, सूर्य और चंद्रमा एक दूसरे से केंद्र में है, इस वजह से व्यक्ति के पूर्व जन्म में कष्ट होता है, आरंभ के जीवन में कष्ट होता है। गुरु जन्म कुंडली में धन भाव में 23 डिग्री के मृगशिरा नक्षत्र के बैठेंगे, मंगल अस्त हैं, इस वजह से गुरु का बल कमजोर होगा। और शनि राहु का संग जन्म कुंडली में उच्च के शनि बैठे हैं, इस भाव के अधिपति उसको देख रहे हैं, पर इस पे जन्म कुंडली में बुध और मंगल का भी प्रभाव रहेगा, थोड़े बहुत रोग से युक्त दाम्पत्य बीतने का योग बना है। पिता भाव में पिता भाव के अधिपति शनि उच्च के हैं, पर राहु केतु के संपर्क में हैं, इस वजह से पिता ठीक हैं, उससे कोई गड़बड़ व्यक्ति को नहीं होने वाला है। नवांश कुंडली में लग्न के अधिपति जन्म कुंडली में लग्न को देख रहे हैं, यहाँ लग्न के अधिपति लग्न में बैठे, यहाँ शनि स्वग्रही गुरु मंगल दो परम मित्र मित्र की राशि में, दाम्पत्य इस कुंडली का बहुत अच्छा रहेगा। सूर्य नीच के तो नहीं है पर नीचा विलासी हो रहे हैं, संतति में दिक्कत ना हो। हालाँकि केंद्र में गुरु यहाँ भी हैं और गुरु का प्रभाव जन्म कुंडली में सूर्य के सन्निकट है, सूर्य उच्च के होकर के बैठे हैं। हठ, जिद, क्रोध, गुस्सा और प्रवृत्ति थोड़ी इगोइस्ट, ये सामान्य बात होगी इस जातक के लिए। दशमांशा कुंडली में दशम स्थान में शनि का बैठना, ये जातक के करियर को बहुत ही ऊंचाई देने वाला होता है। मंगल और गुरु यहाँ शिक्षकीय योग लगा रहे हैं और यहाँ बुध व्यक्ति को धनवान बना रहा है। यहाँ पे भाग्य भाव के अधिपति जन्म कुंडली में शनि है स्वग्रही, और अष्टम भाव के अधिपति अष्टम भाव के अधिपति के संग थोड़ी मेहनत आरंभ में करनी पड़ती है, पर लग्न के अधिपति जन्म कुंडली में शुक्र जा करके बैठे हैं दशमांश कुंडली में, यहाँ गुरु नहीं शुक्र हैं, ये गुरु हैं, मतलब गुरु मंगल यहाँ और यहाँ चंद्रमा और शुक्र बैठे हैं। शुक्र और चंद्रमा का यहाँ बैठना व्यक्ति के आरंभ के क्षेत्र को दिक्कत में रखते हैं, बाद में चल करके चीजें ठीक होती हैं। एक बात और बता दूँ, इस कुंडली के पास बल बहुत अच्छा होता अगर केंद्र में दो तीन ग्रह अस्त नहीं होते, पर वैसे सूर्य के पास बल बढ़िया है जो इस व्यक्ति को यशोवान अवश्य बना देगा। व्यक्ति इंजीनियरिंग कर सकता है, इसके अतिरिक्त वो बहुत सारे सरकारी नौकरी का लाभ भी प्राप्त कर सकता है। इसके अतिरिक्त इस कुंडली में मैकेनिक्स और सॉफ्टवेयर, उसके बाद मनी मेकिंग policy का काम करने वाला, किसी को धन से संबंधित राय देने वाला। इसके अतिरिक्त व्यक्ति इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग कर ले, civilengineering कर ले, मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर ले, कंप्यूटर इंजीनियरिंग कर ले, ये सारी चीजें। इस कुंडली में शनि बहुत अच्छे बैठे हैं, जो इस कुंडली के लिए अच्छे होते भी हैं और बढ़िया बैठे हैं, कम से कम वो उच्च के बैठे हैं। और शुक्र और बुध जैसे ग्रह से देखे जा रहे हैं तो मंगल और सूर्य के भी प्रभाव में हैं। लग्न में दो ऊर्जा कारक ग्रहों का बैठना व्यक्ति को बलवान बनाएगा। हालांकि थोड़ी चिंता भी रहेगी। इनिशियल एजुकेशन बहुत अच्छी है और व्यक्ति खराब नेचर का नहीं रहेगा। इस कुंडली में सूर्य और चंद्रमा में से सूर्य बहुत अच्छे हैं, चंद्रमा वृद्ध हैं, शिव जी के मंदिर की पूजा करनी चाहिए। मंगल का बल ठीक रहेगा, दशाएं अच्छी बीतेंगी। बुध और गुरु की दशा भी बहुत अच्छी बीतेगी। शुक्र में से और शनि में से शुक्र की दशा कमजोर बीतेगी, शनि की दशा अच्छी बीतेगी। राहु और केतु आपकी कुंडली के लिए कमजोर परिणाम देने वाले बनेंगे। मतलब उस दशा काल में रुक करके और गंभीर निर्णय लेने की आवश्यकता होगी। इनिशियल एजुकेशन बहुत अच्छा रहेगा। ये सारी कुंडलियां इस तरीके से बन रही हैं। इस कुंडली में ये भाव बहुत अच्छा बना, यहां भी, यहां भी, यहां भी, यहां भी, और यहां पे थोड़ी सी कमजोरी बन रही है। ये कुंडली अभी जिस दशा काल में गुजर रही है उसके आधार पे अभी लगातार दो हज़ार उनतीस तक एजुकेशन पे ध्यान देने की आवश्यकता है। उसके बाद राहु इनको सिखाएंगे और पाठ पढ़ाएंगे। राहु के बाद जो गुरु की दशा आएगी वो व्यक्ति को व्यवस्थित करेगी और आचरण शुद्ध करेगी। वैसे वाणी बहुत अच्छी है, स्वभाव बहुत अच्छा है और व्यक्ति का research बहुत अच्छा है। इतनी सारी बातें। इस कुंडली को एक, एक चीज की आवश्यकता है। इस कुंडली में नक्षत्र के हिसाब से वर्णी बहुत अच्छा है, श्रवण बहुत अच्छा है, विशाखा, मृगशिरा, उसके बाद अश्वनी, इतने सारे नक्षत्र। दिन के हिसाब से मंगलवार और रविवार बहुत अच्छा रहे। सुखद दिन में सोमवार और गुरुवार भी बहुत अच्छा रहेगा। इसके अतिरिक्त इस कुंडली के लिए धन कमाने के लिए पश्चिम दिशा बहुत अच्छी रहेगी और एक और दिशा जो बनेगी इस कुंडली के लिए वो बनेगी पूर्व की दिशा। इतनी सारी चीजें। राशियों में सिंह और धनु के साथ कुंभ राशि बहुत अच्छी रहेगी। झगड़ा किसी से भी नहीं करना चाहिए कन्या, वृश्चिक और मीन वालों के साथ। चल अचल संपत्ति का योग इस कुंडली में माता का सुख और माता का भाव ठीक है। पिता भाव के अधिपति शनि, राहु, केतु, मंगल, सूर्य के संपर्क में है। राजनीतिज्ञ और पॉलिटिकली माइंडेड, किसी भी चीज को देखना यह संभव है, पर यह कुंडली निश्चित रूप से बहुत अच्छी है। अच्छी कुंडलियों पे एक बात और भी समझ में आती है कि अगर चंद्रमा केंद्र में हो, गुरु से दृष्ट हो, जैसे कि हैं, सूर्य से बुध केंद्र में एक साथ दोनों बैठे हैं, लग्न में ही मंगल लग्नेश बैठे हैं, तो कुंडली बड़ी अच्छी बनेगी। इस कुंडली को बल देने के लिए सूर्य को अर्घ, हनुमान चालीसा का पाठ, इसके अतिरिक्त इस जातक से कम से कम शिव जी के मंदिर का दर्शन, सफेद पुष्प की माला, रक्त चंदन की माला गले में, और अगर हो सके तो इस कुंडली के लिए मैं एक बात जो सबसे ज्यादा कहूंगा, एक चांदी का चंद्रमा गले में डाल ले। बस, तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।